अब तक आपनी देखा कैसे वास्तु शास्त्री वामाचारे के कारण एक तरफ तथा चारे को धनी मनी बीच नदी में छोड़ाते हैं दूसरी तरफ शार्दा भी वास्तु को ध्यान में रखकर घर की रसोई तुरवा देती है ये देख दथा चारे और रामा दोनों ही वामाचारे से परिशान हो जाते हैं अब आगे नरक में सड़ेगा नरक में सड़ेगा ये वामाचारे है हमारा शेन कख्ष्टोन है हमारा जिदी मिल जाए शाब देके भसम कर देंगे ए बंदू रामा तुझे शार्दा से बहस करने के क्या विशकता थी अब तेरे चक्कर में मुझे भी भूखा रहना पड़ेगा मामाचारी की वज़ा से पहले ही बहुत क्रोधित हूँ मुझे और क्रोधित मत कर यदि वो दुष्ट कहीं मिल गया न तो मेरे प्रकोप से उसकी रक्षप को ये निकर पाएगा अब शमा प्राक्ति माचारी मैं देख नहीं पाया क्या देख नहीं पाया इसने मिशाल का ये शक्ति शाली रूप वान व्यक्ति को नहीं देख पाया हमें तो लगता है चैन बूच कर देख भाल सोच समझ कर हमें लक्षे बना कर हमसे टकर आयो तुम अचारी ऐसा नहीं वो ग्या है कि मैं बहुत ही गंभीर समस्या की उल्जन में सोचते सोचते चल रहा था कि घर से सोच समझ कर क्यों नहीं निकलता है ये महल के जो पत्थ है तुमारे सोचने के लिए बनवा है महराज ने आचारे आपकी भाव भंगीमा देखकर लग रहा है कि आपके दिन का प्रारम अच्छा नहीं हुआ है तुम्हें क्या उसुक्ता है ये सब जानने की हमारी गुप्चरी कर रहे हो आचारे अब आपके गुप्तचरी क्यों करूं आपके सारे पाप तो पहले से ही गया थे आपके बहुत विलंब हो चुका है प्रणाम अन्डित रामाकष्णा समय आने तुम्हें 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 चोड़ूंगा नहीं सेवक ठीक से करो उसे हाँ ठीक से गुवाओ अरे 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 महारात के सिहासन को उल्टा करने की उद्रणदता करें हो मूर्ख नित्यों का भाए नहीं है तुम्हें मुझिबर ये सब अनर्थ गोड अनर्थ अनिष्ठ का संखेट अकाल अम्रिच शीपायों रोकों इंदुश्का वियोगो मंत्री जी, आपके साथ किसी न अठिके निकी, यदि महराज को भनक लग गई तो प्रणय आजाएगी, अनर्थ हो जाएगा, आचार्या, हम भी जानते हैं कि इस सही नहीं है, परन्तु अंतरमहल के आदेशों का उलंगन हम नहीं करना चाहते हैं, नहीं, नहीं, आचार्या, लगता है हम दोनों को मिलकर सिहासन को सीधा करना होगा, महालाज के आने का समय हो गया है, शिर्चल, आओ आचार्या, ठोड़ी और शक्ती लगाईए ना, लगातो रहें, इससे अधेख प्रयास किया, तो हमारे आसिमित शारिरिक बल से ये सिंघासन टूट भी सकता है, वो क्या है ना कि हमें अपनी शक्ती को नियंतरन में रखना पड़ता, राजाओं के राजा, सम्राटों के सम्राट, नरेशों के नरेश, महाबली, बाहु बली, महाराज श्री कृष्न देवराया पधार रहे है, महाराज कृष्न देवराय की, महाराज कृष्न देवराय की, महाराज कृष्न देवराय की, महाराज कृष्न देवराय की, महाराज महाराज कृष् infinite दिश्चे थे. जिए, आज तो बेसले हैं ते? कृष्ती है! महाराज करें दिश्चे! कि अटे अट आगे कि अटरे हम बैच चुके हैं क्यों में बैच चुके हैं बैच बेच अट की सभा आरे में जाए माराज, शमा चाहते हैं, ये सिहासन को उल्टा करने का कारण हमें समझ में नहीं आया तो क्या करते गुरुमर, महल तुड़वा देते हैं क्या? महल को तुड़वा देते हैं हम समझे नहीं माराज पंडित रामक्रिष्णा, आपको तो विवा हो चुगा है जी महाराज, तो आप हमारा कष्ट अवश्या संझेंगे आप हमें बताइए कि यदि आपकी धरम पत्नी आपसे कुछ मांगे और आप वो वस्तु ना दे पाए, तो क्या होगा? पिर तो महाराज, हमारा भाग्य अर्तिशिग्र हमारा साथ छोड़ कर चला जाएगा और विपदा बादल बनकर हमारे सर पर मंड़ा आने लगीगी पस उसी विपदा से बचने के लिए हमने अपना सिंघ आसन उल्टा खरवा दिया क्योंकि कि सी वस्तु विशेष अज्य ने हमारी माहरानी चिंदयादेवी से कह दिया है कि महल में दोश है, और उस से बचने के लिए हमें इस महल को तुरुवाना होगा हें अब महल को तो नहीं तुरुआ सकते हैं तो दूसरा उपाई क्या बचा उल्टे सिंगासन पर बैठना वास्तु शास्त्र विशेशग्य भाराज कहीं ये प्रसिद वास्तु विशेशग्य वामाचारे तो नहीं है वो राज महल तक भी पहुच गए गुरुवर घर की रसोय से उठी चिंगारी कभी-कभी पूरे नगर को राख कर देती है हम अपनी सभा को यहीं से संबोधित करेंगे शमा करें महाराज परन्तु ऐसे ट्रजा क्या सोचेगी और पडोसी राज्य तो हसेंगे हम पर मनित र उसे रोपना हमारों उत्ष है इसलिए हमने तै कि हम इस वास्तु के टोटके को मानेंगे उसके अनुसार चलेंगे और यह सिद्ध करेंगे कि वास्तु जीवन का मूल नहीं है हर समस्या का निवारा नहीं होता इसे धन्य हो महाराज धन्य है आप जो राजा अपनी प्रतिष्ठा की परवा किये बिना अपनी प्रजा का हित सोचे उससे महान इस संसार में कोई नहीं महाराज कोई नहीं परन्तु महराज आपके इस्त्याग से हमारा मन विचलित हो रहा है ये जो हो रहा है ये आस्वी कार्णी है विजन अगर राज्ये के लिए हानिकारक आने दीजे उस पाखंडी बावाचारे को हम उसे अपने तेज और साधना की शक्तियों से बास्मों करते हैं गुरुवर आप अपनी व्यक्तिकत बातों से विचलित नहीं होते हैं अपने व्यक्तिकत संबंदों के कारण अपनी कार्यनिती नहीं बदलते हैं इसलिए तो आप हमारे गुरुवर हैं पूजनिय हैं आप अपने आपकी सेवा करना छोड़ दिया है यान आप शेनाप बोल रहे हो आज से आप हमारे गुरुजी नहीं हैं हमारे गुरुजी हैं महाज्यानी वमाचार्ये उन्ही के आने का शुप संकेत देने आए हैं हम आपको अज्ञानियों को ज्यान देने वाले तुष्टों के प्राण हने वाले अदुबूद व्यक्तित्र के स्वामी पुलाने सभी गुरुओं से अधेक अंतर्यामी आचार यवाम, आचार यकी, जेहो, जेहो रामक्रिष्टा, कौन है? मैं देख कर आता हूं महाराज, जाओ तोड़ दो, तोड़ दो, तोड़ देना चाहिए, बदल देना चाहिए, संचार तो अज्यानियों का समझ लेना चाहिए तोड़ दो, तोड़ दो, तोड़ देना चाहिए, बदल देना चाहिए, कुछ नीज करना चाहिए, कुछ उपज़ना चाहिए, संचार तो अज्यानियों का समझ लेना चाहिए, किड़की और द्वारों की दशा जैसी रहती है, संचार तो अमने तहीं देखा है, वह ने नक्ष, वह व्यक्तित तुष्ट पक्ति ले मूरख्ता, रेदी हम वरून माला को नहीं जानते, तो इसे वरून माला समझ लेदे, वह इसा ही वरून माला समझ लेदे, और इष्कित दुवानी भी वरून माला चहिसे, केहेे... आचारि यह तो गुरूमाता प्रतित हो रही है और है एस तो वहरूण भाला ही है हम मों मुढा यह ए है यह क्या कर रहे है वहरूण माला जोभा तुइत भारी वरूण भाला कौन वरूण माला हम थो वामा चाह रहे हैं उरब से पश्चिम, उत्तर से तक्षे वरुन का वह और माला का माँ वामाचार्य, वामाचार्य स्त्री हैं गुरु माता वरुन माला ही आचार्य वामाचार्य है अबसे वामाचार्य बढ़ के खूम रही हो तुम? आप होते कौन है हमसे ऐसे बात करने बाले? क्या अनार्थि कर रही हो? स्वामी हैं आम तुमारे? हमारे स्वामी तो बस बास्तुदेव हैं आपका परिचे? हम राजबुई दथाचार्य हैं दथाचार्य? कमगोर पाप! अपने पती को नाम से संभोधित करती हो आप चिन का नाम बता रहे हैं वो आपकी धरम पत्नी है हम तो वामा चार रहे हैं पूरब से पच्चुन मुत्तर से दक्षिन वरुन माला वरुन माला उपास बंद करो घर जाओ जाओ तुश्पडाणी हमारे गुरू से ऐसी बात करने का सास हमारे गुरू जी का रास्ता रोकने की कोशिश की हमारे वमाचार्य जी का हम से बुरा कोई नहीं होगा अलक निरंजान सब दोख बंजान शांत शिश्यों शांत हमारे शिश्यों तेजित हो रहे हैं तथाचार्य तथाचार्य कृपया आप उन्हें और क्रोधना दिलाएं अन्ने था आपको चोट लगेगी और आपकी घर जो वरुन माला है उनको अत्यंत कष्ट होगा यह क्या हो रहा है हमारे दर्बार में पंडित रामकृष्णा जी महाराज क्या हो रहा है से महाराज गई उद्ध चल रहा है आचारय के ग्रे मंत्री ने उनके विरु दान दोलन छेड़ दिया है पंडित रामकृष्णा सरल शब्दों में समझाएंगे एक तो हम देखने ही पारे उपर से आप हाँ, अक्षामा माराक्षामा लगता है आचार्य को गुरुमाता के वामाचार्य के रूप के बारे में कोई बोध ही नहीं था उन्हीं इस तरह देखकर चकित रह गए है अच्छा, चकित तो हम भी रह गए थे जब महारानी चिन्ना देवी ने हमें इन वामाचार्य के रूप के बारे मगबताया था महाप्रतापी, न्याई मुर्ती, चक्रवर्ती, राजा, कृष्ण देवराय को वास्तु वेदाचार्य, वामाचार्य का शत शत प्रणाम महाराज, आपको प्रणाम कर रही है उनको भी प्रणाम है हाँ महाराज भी प्रणाम कह रहे हैं बस बहुत हुआ महाराज बहुत हुआ हमें इस वास्तु विश्यशग ये वामाचारे के ग्यान पर संदेह ऐसा कौन सा ग्यान इनके पास तो हम जैसे महाकाल महापंडित के पास नहीं है क्यों नहीं पूरब से पश्च्य मुत्ता से दक्षिन आप ने वास्तु शास्त्र के किस नियम के आधार पर महराद का सिंगासन विप्रित शामें करवा दिया बताईए वास्तु शास्त्र तो गंगा समान है पवित्र येवम महान है मनुष्यता का उधार जो करेगा समर्थ् उसी वास्तु के नियमों का गनित हम में लगाया है और राज का ल्यान हेतो हुई राज सिंगा संगुल्टा करवाया है गनित एक मन सीता भल्ले ने भिजो चार मन सीता भल के दाम दे आती और यहां वास्तु साश्त्र का गनित लगा रहे हूँ राज का सूर्य होता है राजा, वो उदित तो राज उदित, वो अस तो प्रजापस, तो राज सिंहासन होता है कर्मस्थल, तो राज काच होता है कर्म, अगर उसी की दिशा अनुकूल नहो, तो भो सकता है अधर्म, पढ़ सकता है आकाल, आ सकता है भुजाल, और पढ़ सकता एक अंकल! देखा कैसे सिट्टी बिट्टी गुम हो गई बुट्टे की! ऐसा लग रहा है जैसे बुट्डे ने साफ ठेख लिया हूँ! वह माचारीय जी की! जाहो! जाहो! वह माचारीय जी की! जाहो! मैं अभी आता हूं, महाराज! परमाता, महाराज उल्टी दिशा में बैटकर अपना राजकार्य सुचारू रूप से कैसे चला पाएंगे! तनिक ये भी तो सोचिये! आप कौन है? पूरभ सिपश्चिम उत्तर से तक्षित? ने, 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 इनमेंसे कोई ने! मैं महाराज का विशेष तलाकार और सेवक, पंडित रामकृष्णा हूं! और आपको वास्तु का ज्यान है? तो तुम्हें क्या ज्यान है वास्तु का वरुमाल? वामचार्य? वामचार्य जी! हमें ज्यान देने से पूर्व अपने ज्यान का परिचे कराओ! वास्तु शासर में कितनी दिशाय होती हैं, अति शेक्र बताओ! अमें सब ग्यान है, अमें तो पूरे ब्रहमांड का ग्यान है, हम मैं तन तथचारे हैं, हम बताते हैं, अभी बताते हैं! ये… झेतिक शेसवस्ती के दिशा पताये, सुदामनी के घर की दिशा, तेरी दुआर खड़ी जो मैं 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 बताता हूँ बास्तु में आठ दिशाय होती है गुरब, इशान, उत्तर, पश्चिम, व्यव्य, दक्षिन, नेरित्य और आगने मान्यवर जिस आकाश से हमको जल और सूर्य का प्रकाश मिलता है उसकी दिशा भूल गया महराज की जय हो, महरामी चिन्ना देवी ने हमारे परमपूजी आचारे को यहाँ पर दक्षणा प्रदान करने के लिए आमंत्रित किया है अगर दक्षणा मिल जाती, तो महराज आपका बहुत उपकार होता महराज, मिल गया, मिल गया, मिल गया, सिंघासन सिधा करने का उपई उपई नहीं, महराज नहीं महराज, वामाचारिय के सेवक दक्षणा की बात कर रहे हैं अच्छा अच्छा तो उन्हें महार्ग मिल गया है सिंगासन सिधा करने का नहीं महाराज तो दक्षिना किस बात की सिंगासन को उल्टा करने का उपाई देने की जो उन्होंने बड़ी महाराणी को दिया था महाराणी चिनना देवी को जी महाराज अच्छा वामचारे जी को उनकी दक्षिना दे दी जाए कि अ कि महराज अती उदार है आपका ये वहवार अरुन्त ये दक्षिना हम स्मिकार नहीं कर सकते इस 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 आपके यह आने का प्रयुजन तो दक्षिना ही था ना महराज आपकी ये दक्षिना आपकी उदारता और आपकी तानवीता का प्रतीक है पर अन्तु ये हम तभी ग्रहेट कर सकते हैं जब हमारे ग्यान की शक्ति से होगा कल्यान जब हमारे वास्तु के उपायों से आपका बड़े का सम्मान, तभी होगा हमारे लिए इस तक्षिना का सही मार। महराज, जब आपको हमारे वास्तु शास्त्र के उपायों के कारण राच्च मेलाव दिखेगा, ये तक्षिना हम तभी ग्रहेंट करेंगे। अब हमें प्रस्थान करने की अनुमती दीजे महाराज जी जी है अनुमतिया अस्थान गीश पूरब से पश्चिन उत्तर से तक्षिन हमारे गुरु हमाचार्यां की तोड़ते ना चाहिए बदलते ना चाहिए कर साद तो अज्यानियों का संबलने ना जाविए केवल दो दिन दे रहे हम आपको केवल दो दिन इन दो दिनों के भीतर-भीतर ये सिंगासन वापस सीधा हो जाना चाहिए जो आगया महाराज हम आप से नहीं कह रहे है पंडित रामकृषना जुरुवर हम आप से कह रहे हैं क्योंकि इस समस्या का समाधान तो आपके वल आप ही निकाल सकते हैं समस्या आपके ग्रह से उत्पन्न जो हुई है जी आहराजा मत्यंत लजजित हमें इसका आभास नहीं था हम समझ सकते हैं आचार्यवर किन्तु यदि ऐसा ही चलता रहा तो ये महल मरुस्थल बन जाएगा और हमें हमारी सभा बाहर कहीं बेड के नीचे चलानी पड़ेगी हम समझते हैं परंतु हम अपनी कर्तव निष्ठा की सौवंत खाते हैं हमाराज हम आपको इस समस्या से मुक्ति दिलवाएंगे शिग्र अति शिग्र दिलवाएंगे जी गुरुवर जी आपके कउशल पर हमें पूरा भरोसा है कि तुझो भी करना है शिग्र अति शिग्र कीजिएगा क्योंकि हम यहां ऐसे अधिक समय बैट नहीं पाएंगे जी महाराज क्या सोच रहा है रामा कि तुने कभी पाल्तु कबूतर देखा है बंदु जो दिन में कहीं भी जाएगा आकाश में कितना भी उचा उड़ेगा परंतु संध्या होते ही घर वापस अवर्शी आएगा तु अपनी आपको कबूतर क्यों कह रहा है तेरी चोज थोड़ी नही हूँ बंदु इस महल में आने वाली विपदा कभूतर है मैं तो वो घर हूँ जिसमें कभूतर वापस आता है मुझे ऐसा लग रहा है ये वास्तु वाली समस्या का वजरपात मेरे सर पर ही पूटेगा रहा हुआ झाल झाल